सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और हमारे नए वीडियो देखने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें कि अच्छाइब करें कि नमस्कार दस्तक मित्रों मैं दर्मेज जोशी आप सभी का स्वागत करता हूं इस वीडियो में हम बात करेंगे गुरू के तुलारासि में गोचर की अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंद अभी करिए जोतिस द्रस्टी से गुरू ताकत्वर और सबसे उदाल ग्रह माना जाता है। गुरू को उच्छ कोटी का समझदाल ग्रह भी कहा जाता है। गुरू जिसे ब्रोश्पति भी कहते हैं। हर परिष्थिती को विशाल द्रस्टी से देखने की किशमता रखता है। गुरू की कृपा के बिना मानिवे जीवन में सकारत्मक एवं अच्छी चीजे घटित नहीं हो सकती। गुरू नकारत्मकता एवं बुरी चीजों को जीवन से बाहर फैंकता है। गुरू प्रत्यक राशी में पारागवन के लिए लगभग तेरा महने का समय लेता है। वर्तमान में गुरू कन्या राशी में है जो तेरे महनों का पारागवन पुरा कर 12 सितंबर 2017 को तुला राशी में गोचर करेगा। तो आईए जानते हैं गुरू के गोचर का विभिन बारा राश्यो पर क्या प्रभाव पड़ेगा। चलिए बात करते हैं रुश्यवराशे की। गुरू के गोचर के प्रभाव से आपको पेशेवर मोचेवर प्रगती मिलेगी। यानि इस से में जो भी काम आप करेंगे वो काम अच्छे से पूरे होगे। क्योंकि जो काम आप कर रहे हैं उसमें आपको अधिक खोशी मिल रही है। क्योंकि इस इस मामलों में सफलता अन्य समय की तुलना में अधिक आसानी से मिलेगी… गुरू के राशी परिवर्तन के दोरान आपको बहुती आननप्रद काम मिलेंगे ऐसे में इस थीति में आपको खुशी के ज्यादा मौके मिल सकेंगे हलाकि अति उस्सा में आप अपने क्समता से अधिक काम हाथ में ले सकते हैं जो आप पर भारी पढ़ सकते हैं आपको कुछ मामोली से संबंदी परिश्याने भी होने की संबावना है जो की अनिस्चित और अस्पस्ट होगी आपको खुद के लिए और अपने चाहने वालों के लिए समय निकालने की जरूत महसूस हो सकती है यह समय अपने कामकाजी जिन्गी में बदलाव लाने के लिए उप्युक्त है और आप अपनी दिन्चर्या को व्यवस्थित करने के लिए अथ्याधिक प्रयास डाल सकते हैं इस वीडियो को पुरा देखने के बाद अगर आपको कोई भी प्रस्न है या कोई दूइदा है तो कॉमेंट करें या डायल करें 55181 अपने मोबैल से या उपर दी गई लिंक पर क्लिक करें और हमारे जोतिशों से बात करें आप डिस्क्रिप्शन में जाके भी लिंक पर क् सब्सक्राइब.